वृश्चिक राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आपके द्वार पर खड़ा है यह तीन देवता। आखिर यह देवता आपको क्या देना चाहता है? सच्चाई सुनकर आपको रात भर नींद नहीं आएगी। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। यह तीन देवी देवता आप सभी के जीवन में मेहरबान हो चुके हैं और आपके घर आ चुके हैं और आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप सभी के जीवन काल में कुछ ऐसे अद्भुत बदलाव करने वाले, कुछ ऐसे महत्वपूर्ण चमत्कार करने वाले हैं जिससे आप सभी का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, कल से आप सभी का किस्मत और भाग्य का रफ्तार देकर सभी लोगों के होश उड़ जाएंगे, जो किसी ने सपने में नहीं सोचा होगा। अब आपको वह चीज हासिल होने वाला है। दोस्तों, समय और ग्रह सितारे यह समय आप सभी के पक्ष में है, तो उनका भरपूर लाभ आपको कैसे उठाना है, आज के इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे। बस आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जो भी है तीन देवी देवता के सच्चे भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। जी हां दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर यानी कि कल से अब आप सभी के जीवन का एक नया अध्याय शुरू होने वाला है। कल से खुशियों की घंटी आप सभी के जीवन में बजाने वाली है। अब आप सभी लोग मालामाल होने वाले हो दोस्तों, क्योंकि आप सभी के जीवन में भोलेनाथ भगवान शनिदेव और महाबली हनुमान जी एक साथ मेहरबान हो चुके हैं और यह तीन देवी देवता है जो आप सभी के जीवन में धरती पर पहली बार इतना बड़ा चमत्कार करने वाले हैं और आपको धन दौलत रुपया पैसा सब कुछ देने वाले हैं। परंतु आपको वीडियो को ध्यान से अंत तक देखना होगा दोस्तों। जो भी वीडियो को अंत तक देखिएगा वही समय करोड़ों के मालिक बनने वाला है और जो इसे मजाक समझ के नजरअंदाज कर देंगे वह उम्र भर अफसोस करेंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, इनके आने से आपके ही घर के नाम की चर्चाएं होंगे, आपका ही घर का सब लोग बात करने वाला है। जी हां, इनके आने से व्यक्ति यह कौन है जो आने वाला है आज शाम 8:57 के अंदर। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो को वेक नजरअंदाज मत करिए, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए अत्यंत ही खास है। क्योंकि प्यारे दोस्तों, इन इनके आने से आपके घर परिवार की चर्चाएं होने लग। प्यारे दोस्तों, यह जो समय है इसमें आपको इस व्यक्ति से अब आपको डरने की जरूरत है या आपको निश्चिंत रहने की जरूरत है, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, तो आपको जानकारी के लिए बता दें कि इनके आने से किन्हीं दो लोग लोग को डरना चाहिए और कौन से दो लोगों का लाभ होगा।
जी हां प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसी संभावना है कि ऐसी दो लोगों का जिन्होंने यह गलती की है उसके लिए इनका आना मुसीबत खड़ी कर सकता है। लेकिन और वहीं कुछ लोगों ने यदि यह गलतियां नहीं की है कि उनके लिए का आना बहुत ही शुभ है। तो वह कौन से दो लोग हैं जिनका इनसे लाभ और हानि दोनों छुपा हुआ है? प्यारे दोस्तों के बारे में बहुत ही विस्तार से बताएंगे, क्योंकि प्यारे दोस्तों इनका आना कुछ लोगों के लिए सिर दर्द बन सकता है, वहीं इनके आने से कुछ लोगों के लिए तो खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसा जो घटित होने वाला है प्यारे दोस्तों, अब इनके आने चाहे आपका लाभ या हानि हो, आपके अड़ोस पड़ोस में तो आपके लिए बातें तो होनी ही हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, क्योंकि घर परिवार के आसपास के सभी लोगों की नजर आपके परिवार के ऊपर ही बनी ही रहती है, जबकि आप किसी से उतना खास मतलब भी नहीं रखते, फिर भी लोग आपके परिवार के, आपके घर के पीछे ही पड़े रहते हैं। उन्हें आपके घर परिवार की सभी गतिविधि जीव को जानने की बहुत ही ज्यादा खलबली मची रहती है। तो ऐसे में प्यारे दोस्तों, इनके आने से अब वे लोग भी देखते रह जाएंगे। कुछ लोगों का तो इनके आने से बेइज्जती भी हो सकता है, लेकिन कुछ लोगों को के लिए इनका आना सम्मान को और बढ़ा सकता है। तो प्यारे दोस्तों, कौन है वे खुशनसीब के आने से जीवन में खुशियां आ जाएंगी, और कौन है वे बदनसीब जिनके आने स्वयं का जीवन पूरी तरह से तना में चला जाएगा। प्यारे दोस्तों, दो ऐसे व्यक्ति हैं जिनके लिए यह का आना खास है, और ऐसे व्यक्ति हैं जिनका आना इनके लिए सिर दर्द है। तो प्यारे दोस्तों, वह कौन है, आप में से कौन है वे लोग जो खुश होने वाले हैं, और कौन है वे लोग जो दुखी होने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, यह व्यक्ति देखा जाए तो आपको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। जी हां, आज से बस अपनी कुछ ऐसी बातें हैं जो कहना चाहता दोस्त, लेकिन इनके आने से आपको सिर दर्द हो जाएगा, आपको परेशानियां होने लगेंगी, आपको ऐसा एहसास होगा कि इनके आने से आपका नाम खराब हो रहा है। जी हां प्यारे दोस्तों, वह कौन है जो आने वाला है प्यारे दोस्तों, और वही वह कौन है जिनके आने से का जीवन खुशहाली में बदल जाएगा। आप कुछ समय के लिए अपने दुखों को भी भूल जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, ये जो आने वाले हैं वे 8 मिनट 7 मिनट के अंदर आ सकते हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। तो वे कौन हैं, आइए हम इसके बारे में बात करते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप भी देवों के देव महादेव और राधा रानी के सच्चे भक्त हैं, इस वीडियो को प्यारा से लाइक जरूर करें। साथ ही आप अपने सच्चे मन से भावना के साथ कमेंट बॉक्स में जय हो मोहन देव राधा रानी की जय हो प्यारे दोस्तों जरूर लिखिए। महान महादेव और राधा रानी की कृपा सदा ही आपके ऊपर बनी रहे कि आप जो भी चाहेंगे आपको इन्हें 24 शेयर करके अंदर अवश्य ही इनसे जुड़ी हुई खुशियां प्राप्त होंगे। तो ऐसे में आप जरूर लिखें। तो प्यारे दोस्तों, आइए हम जानते हैं कि आज शाम 8:57 मिनट तक कौन है जो आपके पास आने वाला है और किस तरह से चारों तरफ आपके घर की चर्चा होने वाली है। प्यारे दोस्तों, हमारे जीवन में जब कुछ अच्छा होता है तब भी आस पड़ोस के लोग बहुत सारी बातें करते हैं और जब बुरा होता है तो प्यारे दोस्तों और भी ज्यादा बातें करते हैं। जब भी आप घर से बाहर निकलते हैं तो बस उसी बातों पर चर्चा कर ही रहते हैं, यानी कि वे लोग मजे लेते हैं। तो ऐसे में प्यारे दोस्तों, या दो कौन है यह व्यक्ति जिनके लिए नेका आना बहुत ही खुशहाली होगा और किसके लिए दुख से भरा हो सकता है। उनका आना तो पहले हम जानते हैं, जिनके लिए यह दुख से भरा हो सकता है। इनका आना किन के लिए ने का आना परेशानी खड़ी कर सकता है, इनके आने से कि इनका नाम खराब हो सकता है। तो देखिए प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि यह आने वाला है, यह आपका नुकसान नहीं कर सकता, लेकिन इनकी विकृत जरूरत फंसी है। जैसे कि हो सकता है आपने किसी से लिया हो और आप उनका पैसा नहीं चुका रहे हो, आप उनसे बातचीत भी करना बंद कर दिया हो, ऐसे में यह मजबूरन आपके घर पर आ सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, इसलिए इस बात का आपको अवश्य ही ध्यान रखना चाहिए, नहीं तो प्यारे दोस्तों में आपका ही नुकसान हो। प्यारे दोस्तों, यदि आप किसी का कोई वस्तु लिए हैं या वाहन लिए हैं या किसी भी तरह का कुछ भी आपके पास यदि दूसरों की कोई चीज है, उसके मामलों में कोई आपके घर परिवार पर आ सकता है, आपके घर के दरवाजे पर खड़ा हो सकता है और यह आ सकता है आठ बजकर सत्तावन मिनट के अंदर ही। जी हां प्यारे दोस्तों, इनके आने से आप काफी भयभीत हो सकते हैं, आपका मन परेशान हो सकता है। प्यारे दोस्तों, यदि जिन लोगों ने दूसरे का कोई भी छीन लिया है उन्हें डरने की जरूरत है, लेकिन अब जो जीवन में खदशियां आएंगी, इसके आने से यह कौन है तो आपको बता दें, या जो होने वाला है, या आपका कोई बहुत खास मित्र हो सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, ऐसा खास मित्र होगा जिसे आप जेल की हर एक बात तो वह बता पाते हैं, या आपके घर पर अचानक किसी अतिथि का आगमन हो सकता है जो आपके जीवन में कुछ पल के लिए खुशियां लेकर कराएंगे। प्यारे दोस्तों, हो सकता है यदि आपके घर परिवार का कोई भी सदस्य घर से दूर जाकर पढ़ाई करता है यह नौकरी करता है, तो वे अब अपने घर परिवार में वापस आ सकता है, जिसके चलते घर परिवार का माहौल बहुत ही ज्यादा खुशनुमा हो जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, यह थी कुछ ऐसी बात जिनके आने से कुछ लोग ऐसे हैं जो खुश हो जाएंगे, लेकिन कुछ लोग हैं जो दुखी हो जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, जिन लोगों ने किसी का भी कोई संभाल लिया है उनके लिए मुसीबत खड़ी करेगा यह जो आने वाला है, लेकिन वही जो किसी ना किसी का कुछ भी नहीं लिया, तो ऐसे में आपके घर किसी अतिथि का आगमन होने वाला है, जिसके चलते आप पहुंची खुश नजर आएंगे।
प्यारे दोस्तों, अब बता दें आपको कि आज शाम आठ बजकर सत्तावन मिनट से आपके जीवन में क्या खास होने वाला है। जैसे कि पारिवारिक जीवन में प्रेम, जीवन में प्यारे दोस्तों बेरोजगार हैं तो आपके लिए वही नौकरी। प्यारे दोस्तों, आपका यह जो समय है, इनमें यदि आप कर्ज के बोझ से दबे हुए हैं तो आपको कब्ज से छुटकारा मिलने की संभावना नजर आ रही है। अपने ऊपर से कर्ज को उतारने में कुछ हद तक कामयाब रहेंगे। प्यारे दोस्तों, लेकिन ध्यान रखें कि आप कोई भी काम भाग्य के भरोसे ना छोड़ें। जी हां, आपको अपनी मेहनत पर ध्यान रखना होगा ताकि भाग्य भी आपके साथ साथ देने के लिए मजबूर हो जाए। प्यारे दोस्तों, मेहनत करें, ध्यान रखें कि सब्र से आप सब कुछ जी सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यह समय है, इनमें आप अपने किसी धर्म को लेकर अपनी खुशियों को बर्बाद ना करें। जी हां, क्योंकि जो आपको मिली हैं वे बड़े ही नसीब वालों को मिलती है। आपका व्यवहार अब लोग भी याद रखने वाले हैं। जी हां, कुछ नए लोगों से आपका भेद मुलाकात होगा जो आपकी तरफ बहुत ही तेजी से आकर्षित होंगे। आप किसी करीबी दो दोस्त से कुछ मदद कर पाएंगे या फिर आप अपने किसी दोस्त की मदद करने के लिए आगे आएंगे और वह मित्र आपसे बहुत ज्यादा खुश हो जाएगा। इस समय जो सरकारी नौकरी करते हैं उन लोगों को स्थान परिवर्तन होने की संभावना नजर आ रही है। स्थान परिवर्तन के कारण आपका मन प्रसन्न हो जाएगा। स्वास्थ्य आपका पहले के मुकाबले काफी हद तक ठीक रहेगा। अधिकारियों को आप अपनी बातों को समझाने में सफल रहने वाले हैं। यह समय है आपका गए आपकी आय से अधिक अनावश्यक आय को नियंत्रित करना चाहिए ताकि आने वाले समय में आप पैसों की कमी से परेशान ना हो। इस समय आप घरेलू काम को ज्यादा महत्व देंगे और खुद को थकान महसूस कर सकते हैं। यह समय है, इनमें नजदीकी लोगों से कुछ मतभेद उभर सकते हैं जिनकी शुरुआत आपकी काफी अच्छी होगी, लेकिन कोई व्यक्ति आपका मूड खराब करने का प्रयास कर सकता है। यह जो समय है, इनमें जीवन साथी के साथ मधुर रिश्ते बनने वाले हैं। प्यारे दोस्तों के साथ कुछ अनबन होने की भी संभावना है। ऐसे में आप वाणी पर संयम रखें, अहंकार किसी भी बात को लेकर ना दिखाएं। बेरोजगार लोगों को भाग दौड़ करनी पड़ेगी, थोड़ा अपमान सहना पड़ सकता है। प्यारे दोस्तों, अनावश्यक के कामों पर अपना ऊर्जा ना बर्बाद करें। जी हां, सही कामों में ऊर्जा लगाएं तो बेहतर होगा। यह समय रहने वाला है, इनमें आपको कई तरह का लाभ भी देगा। प्यारे दोस्तों, आप यदि अपने घर परिवार के किसी सदस्य से कुछ परेशान हैं, उनके व्यवहार को लेकर परेशान हैं, तो आप उन्हें समझाने का प्रयास कर सकते हैं। आप भविष्य को लेकर किसी बात को लेकर चिंतित हैं। प्यारे दोस्तों, आप ऐसे बेवजह के चिंताओं में नंदूर बार हैं। प्यारे दोस्तों, आप यदि रुपयों पैसों की कमी को लेकर थोड़े चिंतित हैं तो प्यारे दोस्तों, ऐसे में बता दें कि अब आपकी कमी जल्द समाप्त हो रही है।
आप भी यह बात समझ रहे हैं। घरेलू मोर्चे पर समस्याएं खड़ी हो सकती हैं। लोगों के जीवन में क्या जाने से जुड़ा कोई मामला चल रहा है तो उन मामलों में जनता को छुटकारा मिलेगा। इस समय परिवार के किसी सदस्य की भावनाओं को आहत करने से बचे। आपको अपने गुस्से पर काबू रखने की जरूरत है। कोई पड़ोसी आपका बनता काम बिगाड़ने का प्रयास कर सकते हैं। जरूरत से ज्यादा जज्बाती होना आपके दिन को बिगाड़ सकता है। सेहत से जुड़ी समस्याएं परेशान करेंगी, इसीलिए पहले ही सतर्क रहे हैं। आप छोटी सी समस्याओं पर ध्यान दें, नजरअंदाज ना करें। प्यारे दोस्तों, कोई भी बड़ा काम यदि करने जा रहे हैं या कोई बड़ा लक्ष्य है तो आपको बड़ा मेहनत भी करना चाहिए। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। इस दौरान आप ज्यादा जज्बाती ना हुए। जरूरत से ज्यादा जज्बाती होना आपके किसी काम को बिगाड़ सकता है। इस बात का आपको अवश्य ही ध्यान रखना चाहिए। जी हां प्यारे दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। आपको यह जो समय है इनमें आप अपनी भावनाओं को काबू में रखें और कोई भी ऐसा काम ना करें जिसके चलते घर परिवार का नाम खराब हो। आपको नाम को ऊंचा करना है, ना कि नीचे गिराना है। वहीं दोस्त विद्यार्थियों की बात की जाए तो विद्यार्थियों को यह जो समय है यह काफी अच्छा साबित होगा। जी हां प्यारे दोस्तों, जो विद्यार्थी कहीं और प्रतियोगिता परीक्षा में भाग ले रहे हैं उन्हें सफलता अवश्य मिलने वाली है। प्यारे दोस्तों, या जो विद्यार्थियों का समय है, जो लोग उच्च शिक्षा के लिए कहीं बाहर दूसरे शहर जाना चाहते हैं, घर वालों को राजी करवा रहे हैं, तो आपकी यह इच्छा अवश्य पूरी होगी। यह जो समय है आप इस बात का ध्यान रखें कि करियर के क्षेत्र में आप अपने किसी मित्र की बातों में आकर कोई भी फैसला ना करें जो आपको आगे भविष्य में पछतावा दे, इसलिए इस बातों का ध्यान दें। युवाओं को यह जो समय है अंदर से किसी बात को लेकर हौसला बढ़ेगा, आपके अंदर एक नया जज्बा जगी। लेकिन बस आपको यह बात ध्यान रखना है कि आपके ही किसी कारण से घर वाले आपसे दुखी ना हो। युवाओं को ऐसे मित्रों का साथ बिल्कुल छोड़ना होगा जो सदा ही नशीले पदार्थ का सेवन करने के लिए आपको प्रोत्साहित करते हैं, गलत काम की तरफ आपको प्रसाद करते हैं, क्योंकि उन्हें के चलते आपका नाम बदनाम भी हो सकता है। प्यारे दोस्तों, इस समय आपका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ज्यादा देर तक एक्टिव रहना आपके रिश्तेदारों में खलबली मचा सकता। जी हां, कोई आपकी शिकायत है आपके घर पर कर सकता है। इस बात का आपको अवश्य ध्यान रखना चाहिए। प्यारे दोस्तों, युवाओं, आपकी साख और सम्मान में वृद्धि होगी। जी हां प्यारे दोस्तों, आपके रुके हुए कार्यों में अब गति दिखाई देगी और आपके कोई जरूरी काम है तो उनमें आलस्य ना दिखाए। सभी जरूरी कामों को समय रहते निपटा लें, नहीं तो वे लंबे समय के लिए लटक सकते हैं।
कार्य क्षेत्र में आप अपनी अच्छी सोच का लाभ उठाएंगे। आप अपने किसी काम में एक नीति नियम बनाकर चलेंगे तो आप आगे बढ़ेंगे और आपके सभी काम भी पूरे होंगे। यदि आप किसी बैंक, व्यक्ति, संस्था से धन उधार लेने की सोच रहे हैं तो आप ले सकते हैं, लेकिन ध्यान दें कि आप उस पैसे को उतार पाए। आपके अंदर आत्मविश्वास हो उस कर्ज को उतारने की, तभी आप किसी से भी धन का उधार ले। बिजनेस में आप कुछ नया करके दिखाएंगे, जिसके वजह से आपके जैसे अन्य व्यापारी काफी ज्यादा हैरान हो जाएंगे। इस समय संतान की कुछ गलतियों को आप अनदेखा करेंगे, लेकिन इसका असर आपकी संतान के स्वभाव पर ही पड़ेगा। आवश्यक मामलों में आपको धैर्य और विनम्रता से काम लेना हो होगा। कोई भी फैसला अपने परिवार के किसी सदस्य पर ना टाले, ना ही उनके भरोसे छोड़े, नहीं तो बाद में समस्या हो सकती है। इस दौरान आपको अपने मन की बात को कहने का किसी व्यक्ति से मौका मिल सकता है, जो व्यक्ति आपका सबसे खास होगा। इस समय माताजी को आप ननिहाल पक्ष के लोगों से मेल मिलाप कराने के लिए ले जा सकते हैं। आपके जीवन साथी से आपको अपने मन में चल रही किसी भी तरह की कोई समस्या है तो आप उनसे जरूर कहें। आपको ऐसे मौके भी मिलेंगे। हो सकता है कि आपको किसी बात पर आप दोनों के रिश्तों में कुछ दूरियां आ गई है, वह दूरियां भी अब समाप्त होंगी। इसी बात को लेकर यदि आप तनाव में हैं तो आपका तनाव आपके जीवन साथी की मदद से समाप्त होगा। प्रभाव और प्रताप, यह समय वृद्धि तो लेकर आया है, साथ ही आपकी भावनाओं में बहकर कोई भी काम करने से बचना होगा। घूमने फिरने के दौरान आपको कोई बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी। यदि आप किसी प्रॉपर्टी में निवेश करने की सोच विचार कर रहे हैं तो किसी अनुभवी व्यक्ति से बातचीत अवश्य करें, नहीं तो बाद में आपको कोई धोखा दे सकता है। विवाह में यदि कोई बाधा आ है तो आपकी वह बाधा किसी प्रयोजन की मदद से दूर होगी। इस समय आपके अनूठे प्रयास रंग लाएंगे। परोपकार के कार्य से जुड़कर आप अच्छा नाम कमाने वाले हैं। इस समय में आपकी आर्थिक स्थिति को भी मजबूती मिलेगी। उसके उपरांत यदि आपने किसी को धन उधार दिया था, उस धन के वापस आने की संभावना कुछ कम नजर आ रही है। आप अपने लिए कुछ नए कपड़े, नए मोबाइल या अन्य किसी भी प्रकार की वस्तु की खरीदारी करते नजर आएंगे। प्यारे दोस्तों, यह जो समय है, इस समय में आपको किसी खास सदस्य की ओर से कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। भाग्य के दृष्टिकोण से यह समय काफी उत्तम रहेगा। आपको किसी शादी विवाह या धार्मिक कार्यक्रम में जाने का अवसर मिलेगा। आप वहां पर जा सकते हैं। ध्यान दें, इस दौरान आपके संतान की कुछ पुरानी गलतियों से पर्दा उठेगा, जिसके कारण आप उनसे नाराज हो सकते हैं, उन्हें डांट फटकार सकते हैं। यदि आपने किसी से कोई वादा किया है तो आप अपने वादे पर खरा उतरे। आपका कोई काम यदि लंबे समय से लटक रहा है तो वह काम आपका पूरा हो सकता है।
प्यारे दोस्तों, यह जो समय है वे आपके लिए ममम रूप से फलदायक तो रहेगा। कुछ मामलों में जैसे कि स्वास्थ्य में आपको लापरवाही नहीं दिखानी होगी। यदि कोई भी छोटी मोटी समस्या है, उन समस्याओं को नजरअंदाज करने से बचे नहीं तो छोटी भी समस्या कोई बड़ी गंभीर बीमारी का रूप ले सकती है। आपको किसी भी कामों में उतावलापन दिखाने से भी बचना होगा। जी हां प्यारे दोस्तों, उतावलापन में आप आकर कुछ अपना ही नुकसान करवा सकते हैं। इस समय आपके कुछ विरोधी आपको परेशान करने की कोशिश भी करेंगे। जल्दबाजी में यदि आप किसी को काम को करेंगे तो आपका नुकसान होगा। वही किसी कानूनी मामले में आपको जीत मिल सकती है, वह भी आपके पिताजी या आपके बहुत ही खास किसी व्यक्ति के मदद से। यह जो समय है, इस समय में दाम्पत्य जीवन मधुरता लेकर आया है। आप अपने सभी जरूरी कामों को, परिवार से जुड़े कामों को एक सूची बनाकर चले, तब आप हर एक काम को समय रहते पूरा कर पाएंगे। जो लोग पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे हैं, उनका पार्टनर उन्हें धोखा दे सकता है, इसलिए आपको अपने पार्टनर पर पूरा निगरानी बनाए रखना होगा। व्यावसायिक योजनाओं पर आपको पूरा फोकस बनाकर ही रखना होगा। जो समय है, इस समय आपको कुछ ठगी और सफेद पोश लोगों से सावधान रहने की आवश्यकता है। आप अपने कामों को करने में, अपनी मेहनत में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, तभी आपके सभी काम पूरे होंगे। इस समय आपको दिल के जगह दिमाग का इस्तेमाल जरूर करना होगा। आप चतुर्बुद्धि का इस्तेमाल करेंगे तो आपके हर एक काम बनेंगे। किसी भी जो भरे कामों में हाथ ना डाले, खास करके यदि आप कहीं पर धन का निवेश करते हैं, शेयर मार्केट में धन का निवेश करते हैं, तो आपको थोड़ा सावधानी के साथ रहने की आवश्यकता है। आप इस समय काफी ऊर्जावान खुद को महसूस करेंगे। कोई भी महत्वपूर्ण कामों को आलस्य के चक्कर में आकर कल्प टालने से भी बचे। गुरुजनों से आप बातचीत कर सकते हैं। यदि आप विद्यार्थी हो और आपकी शिक्षा में कोई समस्या है तो प्यारे दोस्तों, यदि कोई कानूनी मामला लंबे समय से लंबित है तो उसमें जीत आपको ही मिलेगी। इस समय करियर के मामलों में जल्दबाजी ना दिखाए, सोच समझ और विचार करके ही कोई भी फैसला ले। आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थिति भी आएंगी जिनमें आपको गुस्सा अधिक आएगा, लेकिन ध्यान दे कि आपके गुस्से के कारण कोई आपसे नाराज ना हो, किसी को आपकी बातें बुरी ना लगे। अपना गुस्सा दूसरों के ऊपर बिल्कुल भी ना दिखाए, नहीं तो रिश्तों में भी दरार पैदा हो सकते हैं। प्रेम जीवन के दृष्टिकोण से यह समय काफी अच्छा रहेगा, लेकिन सूझबूझ दिखाकर आगे बढ़ने के लिए रहेगा। प्यारे दोस्तों, इस समय आपके लव पार्टनर से जो भी उम्मीदें होंगी, आपका लव पार्टनर आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेगा। आपने अपने लव पार्टनर को यदि हाल में धन उधार दिया था तो आपका पैसा वह वापस कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि आपका लव लाइफ बहुत ही शानदार रहने वाला है। आप दोनों के बीच रोमांस भरपूर मात्रा में रहेगा, सहयोग मिलेगा। यदि आप किसी बात से दुखी हैं तो आप अपने मन की बातों को अपने लव पार्टनर के साथ दिल खोलकर साझा करते नजर आएंगे। लेकिन ध्यान दें प्यारे दोस्तों कि आप अपने पारिवारिक जीवन में चल रही यदि कोई समस्या है तो उनसे कहने से बचे नहीं तो वे आपके बारे में कुछ गलत सोच सकते हैं। जिन लोगों के रिश्तों में दरार आ गई थी उनकी दरार अब समाप्त होगी। जी हां प्यारे दोस्तों, वही कुछ लव पार्टनर्स की मेल मिलाप की योजना सफल होगी और आपका यदि जन्मदिन है तो आपके लव पार्टनर के द्वारा आपको कुछ बढ़िया उपहार दिया जा सकता है, जिन्हें आप काफी प्रसन्न नजर आएंगे। वही अविवाहित जातकों के लिए अच्छे विवाह के प्रस्ताव आएंगे। सिंगल लोगों के जीवन में किसी खास और नए और आकर्षित दिखने वाले व्यक्ति का आगमन होगा, जहां पर आप खुद को रोक नहीं पाएंगे और आप उनकी तरफ आकर्षित होते जाएंगे। जिनका हाल ही में ब्रेकअप हुआ है उन्हें उस दर्द से बाहर आने के लिए किसी खास व्यक्ति की सहारा जरूर ले लेनी चाहिए कि आपकी साख और सम्मान में यश में वृद्धि लेकर आया है। जी हां प्यारे दोस्तों, रचनात्मक कार्य से जुड़कर आप अच्छा खासा नाम कमाएंगे। साथ ही आप सभी को जानकारी के लिए बता दें, जो लोग सामाजिक क्षेत्र में कार्यरत हैं उन लोगों को और भी कई सारे जरूरतमंद व्यक्ति की सेवा करने का बढ़िया अवसर मिलेगा और आपको आपके आसपास के लोग देखकर आपसे काफी ज्यादा प्रभावित भी होंगे। इस समय में आप अपने सभी जरूरी कामों को समय से निपटा लें, नहीं तो वह बाद में लटक सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आप अपनी अच्छी सोच और चतुर्बुद्धि का पूरा लाभ उठाने वाले हैं। आप किसी भी अपने कामों में उसके नीति नियमों को बनाकर आगे बढ़ेंगे तो आपका वह कार्य जरूर पूरा होगा। यदि आप किसी बैंक, व्यक्ति, संस्था या किसी भी तरह से आप किसी भी चीज से धन उधार लेने की सोच रहे हैं, कर्ज लेने की सोच रहे हैं, तो वह पैसा तो आपको मिलेगा, लेकिन ध्यान दें कि क्या आप उन पैसे को उतारने में कोई परेशानी तो आपको नहीं होगी, तभी आप किसी भी प्रकार का कर्ज ले नहीं तो यह कर्ज आपके लिए फांसी का फंदा भी बन सकता है। बिजनेस में यदि आप कुछ नहीं तकनीकों से अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने की सोच रहे हैं तो आप कर सकते हैं। आपके लिए समय सफलता देकर ही जाएगा। इस समय आपके सामने कुछ विपरीत परिस्थिति भी आएंगी। अपने विपरीत परिस्थिति को अपने स्वभाव के ऊपर ना पड़ने दें।
जी हां प्यारे दोस्तों, नहीं तो आपका मन चिड़चिड़ा हो सकता है और इसकी वजह से आपके आसपास के किसी व्यक्ति से, किसी आपके खास से कुछ वादे बाद भी हो सकते हैं। इसलिए ऐसा आप कुछ भी ना करें। आप कोई भी फैसला लेने में जल्दबाजी ना दिखाएं और किसी भी कार्य को कल पर टालने से बचे, नहीं तो इसके लिए बाद में समस्या हो सकती है। नौकरी पेशा जातकों को अपने मन की बात को कहने का अपने बॉस से मौका मिल सकता है। यदि ऐसे कोई मौके आपके सामने आते हैं और यदि मन में आपकी किसी भी तरह की कोई भी बातें हैं तो आप बॉस से खुलकर बात कर लें, अच्छा रहेगा, आपके लिए फायदेमंद रहेगा। प्यारे दोस्तों, यह जो समय है, इस समय में आपका किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात भी होगा। अचानक आपको कहीं पर जाने का, शादी विवाह जैसे कार्यक्रम में, आयोजन में आपको निमंत्रण मिल सकता है, जहां पर आपको जाना भी पड़ सकता है। प्यारे दोस्तों, वहां पर अचानक आपके किसी पुराने मित्र से भी मुलाकात होगी, जहां पर आप काफी खुश भी नजर आएंगे। यह जो समय है, समय में आप किसी भी व्यक्ति से मिलते हैं, फिर वह अनजान भी हो या फिर आपका खास, ऐसे व्यक्तियों से बात करने में अपनी वाणी की मधुरता को बनाए रखें। जितना आप अपने आप को श्रेष्ठ दिखा सकते हैं, उतना आप श्रेष्ठ जरूर दिखाएं।